देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको जानकारी हम देते हैं कि राज्य सरकार द्वारा तीन अप्रैल को महावीर जयंती के उपलक्ष्य में सार्वजनिक अवकाश घोषित किए जाने के कारण राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की इस दिन पूर्व घोषित परीक्षाएँ अब 4 अप्रैल मंगलवार को आयोजित की जाएँगी। जो 3 अप्रैल का बच्चों आपका जो पेपर होने वाला था, उस 3 अप्रैल की जगह आपका पेपर 4 अप्रैल मंगलवार को आयोजित होगा। इतना सा आपको यहाँ परिवर्तन याद रखना है। आगे देखिए, यहाँ पर इसको क्लियर किया गया है। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के प्रशासक और संभागीय आयुक्त श्री भंवरलाल मेहरा ने बताया कि 3 अप्रैल को पूर्व घोषित कार्यक्रम के अनुसार सेकेंडरी स्तर पर आपका मैथ का पेपर, ठीक है, और सीनियर सेकेंडरी स्तर पर कंप्यूटर विज्ञान और इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस विषय की परीक्षा का आयोजन होना था, ठीक है। ये परीक्षाएँ वहाँ पर होने वाली थीं, यानी दसवीं क्लास में तो गणित का पेपर होने जा रहा था और बारहवीं क्लास में कंप्यूटर विज्ञान और इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस विषय की परीक्षा उसमें होनी थी, जो कि अब मंगलवार 4 अप्रैल को आयोजित की जाएगी। संशोधित परीक्षा कार्यक्रम जो है बोर्ड की वेबसाइट पर भी उपलब्ध करवा दिया गया है। तो केवल इतना सा ही परिवर्तन आपको ध्यान रखना है, तीन तारीख की जगह चार तारीख को आपका पेपर होगा, ठीक है बच्चों। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी और अच्छे से अपनी तैयारी करें। बेस्ट ऑफ लक सबके लिए। अच्छे से आप मेहनत करिए, लगातार कोशिश करते रहिए, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, लहरों से डरने वालों की नौका पार नहीं होती। अब तक भी आपने तैयारी नहीं की है तो अब यदि आप मेहनत अच्छे से करते हो, कड़ी मेहनत करते हो, ईमानदारी से मेहनत करते हो, तब भी आप बहुत अच्छे नंबरों के साथ पास हो सकते हैं। यदि आप संस्कृत पढ़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर आपको सारा कुछ मैटर मिल जाएगा, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे सारी जानकारी आपको मिलती रहेगी। अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, क्योंकि आपके शेयर से उनको भी फ़ायदा मिल सकता है दोस्तों। तो चलिए मिलेंगे अगली ऐसी ही अपडेट जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।